दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे व्यक्ति से मिलाने वाला हूं जिसे लोग बेन बाबा के नाम से जानते हैं। और जिस शख्स को आप देख रहे हैं ये है बेन बाबा, ऐसा व्यक्ति जो पाँच वर्षों से पैदल यात्रा कर रहा है, जिसकी यात्रा Switzerland से शुरू हुई थी और 15000 किलोमीटर यात्रा करके 18 देशों को पार करते हुए भारत पहुंचा है। और भारत पहुंचकर इतना खुश है जितना इससे पहले कभी नहीं हुआ। भारत की संस्कृत, सनातन धर्म, योग, भाषा, भक्ति सभी को सीखना चाहता है। यह व्यक्ति बहुत ही संपन्न घर से है। ये खुद योगा इंस्टीट्यूट चलाता है, योग का मास्टर है, लेकिन सनातन धर्म से प्रेरित होकर सब कुछ छोड़कर भारत पहुंचा है। तो आइए इसी व्यक्ति से सुनते हैं इसकी पूरी कहानी। तो बने रहें हमारे साथ और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो बेन बाबा जी, सबसे पहले तो आपका भारत में स्वागत है।
हम्म, धन्यवाद, नमस्ते। आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। आ, हाँ जी, हाँ हाँ जी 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 मैंने जी मैंने यूरोप से इंडिया तक पैदल आया था और कुल मिलाकर अठारह मुल्क था।
Switzerland से भारत का सफ़र कैसे आपने तय किया? जैसा कि लोग कह रहे हैं कि आपने पैदल यात्रा करते हुए आप भारत पहुंचे हैं, तो बोलिए।
यूरोप यूरोप के मुल्क बहुत छोटे हैं। यूरोप में एक मुल्क दो हफ्ता काफ़ी है। यूरोप में Australia, Slovenia, Croatia, Montenegro, Bosnia और थोड़ी छोटे छोटा मुल्क ग्रीस, इसके बाद तुर्की। तुर्की काफ़ी बड़ा था। तुर्की के बाद Iran, Armenia, Georgia, Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, China, Pakistan, India. और रास्ता समुंदर नहीं चाहिए, समुंदर के बिना जा सकते हैं और पैदल बिल्कुल जा सकते हैं, लेकिन सबसे पैदल में सबसे मुश सबसे बड़ा मुश्किल है वीज़ा, वीज़ा की मुश्किल।
जी जी। अच्छा अच्छा।
जब एक मुल्क इतना बड़ा है और वीज़ा किस तरह बनाना है, लेकिन कुल मिलाकर मैंने एक रास्ता आ, मिल गया वीज़ा मुश्किल के बिना और कुल मिलाकर सब कुछ बहुत अच्छा था।
कितना सफ़र में कितना समय लगा आपको भारत पहुंचने में?
चार साल Switzerland में इंडिया तक और
Switzerland से इंडिया तक पहुंचने में आपको चार साल लगे।
हम्म, हम्म, और
कितने किलोमीटर आपने पैदल यात्रा करी?
पंद्रह हज़ार अभी।
पंद्रह हज़ार किलोमीटर आपने पैदल यात्रा की है।
पंद्रह हज़ार हाँ जी हाँ जी।
और रास्ते में तो बहुत सारी परेशानियां भी आई होंगी।
आ, बहुत परेशान बिल्कुल नहीं, पूरी रास्ता में लगभग दो परेशान था और पूरी रास्ता चार साल इंडिया तक और एक साल इंडिया में, कुल मिलाकर पाँच साल था।
जी।
जब पाँच साल की रास्ता और दो बार कोई परेशान था, ये बहुत कम परेशान है। <laughs> कुल मिलाकर बहुत अच्छा था।
मतलब रास्ते में दो बार परेशानी आई, लेकिन रास्ते को देखते हुए वो दो परेशानी बहुत कम है।
जी जी जी, ये बहुत कम, बहुत कम। जो
वो कैसी परेशानी है, क्या मैं जान सकता हूँ?
जी, ये दोनों परेशान तुर्की में था क्योंकि ये एक वॉर जोन, मिलिट्री जोन था और उधर लोग बहुत, उधर बहुत ज़्यादा रात को बिल्कुल नहीं चलना है। और मैंने रात रात को चला था, पैदल रात को गया और कुछ लोग मेरा आ, हिंदी को क्या कहते हैं, को काफ़ी मुश्किल था आर्मी के लिए और, और, और दूसरे लोग के लिए वे मेरा पैसा वे चाहते हैं और बाद में आर्मी वाला वे सोचते हैं मैं टेररिस्ट टेररिस्ट हूँ और वे आ, हिंदी में मुझे पता नहीं बिल्कुल क्या कहते हैं, लेकिन काफ़ी
अच्छा, तो मतलब रास्ते में आपको टर्की में दिक्कत आई और वो लोग टेररिस्ट समझ रहे थे कई बार, तो उनको एक्सप्लेन करना या बता पाना थोड़ा मुश्किल होगा।
जी काफ़ी मुश्किल था। जी जी जी, गन गन शॉट के बाद मैंने एक्सप्लेन किया, आ, लेकिन गन शॉट था और काफ़ी मुश्किल था।
अच्छा अच्छा।
आ, लेकिन ये दो बार इस तरह की चीज़ दो बार था।
कहाँ हुआ ये, टर्की में?
जी जी, तुर्की, इराक इराक सीरिया के पास ये उधर जंग है अभी।
तो आप पे गन लगा के उन्होंने, तब आपने एक्सप्लेन किया तब वो समझ पाए उसको।
जी जी जी, गन गन शॉट के बाद में मैंने एक्सप्लेन किया, वे के देख वे देखते हैं आ Switzerland वाला लोग टेररिस्ट नहीं है, इस तरह के के चीज़ें।
हम्म। अच्छा अच्छा।
और बाद में आ जाओ बेटो कुछ खाना इधर मिलिट्री बेस में आर्मी के साथ इधर सोना। और बाद में माँ मेहमान था बहुत अच्छा, लेकिन इसके पहले काफ़ी मुश्किल था आर्मी के साथ।
अच्छा, जब उनको पता लगा आप Switzerland से हो तो आपका उन्होंने welcome करा, आपको आर्मी बेस में रखा।
जी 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 जी, और नाश्ता आर्मी के साथ <laughs> प्राइवेट रूम।
अच्छा अच्छा, चलिए। अच्छा अच्छा,
<laughs>
चलिए बहुत अच्छी बात है। आपने लगभग ये जो सफ़र किया इसमें आपको 18 देशों से होके आए हैं, तो आपको बहुत सारे देशों में आपकी हेल्प भी हुई होगी, तो आप बताना चाहेंगे?
जी जी हम्म। जी जी, लोग के हेल्प के बिना मैं मर मर जाऊंगा, बिल्कुल मर जाऊंगा।
अच्छा, बिना हेल्प के आप यहाँ तक, भारत तक नहीं पहुँच सकते थे।
जी बिल्कुल, क्योंकि पानी नहीं है। जो रा, राजस्थान है, इतना इतना लंबा रास्ता और एक गांव नहीं है, कभी कभी चार दिन एक गांव नहीं है, एक एक घर भी नहीं है। और पानी के बिना मैं बिल्कुल मर जाऊंगा। लेकिन गांव नहीं है, घर नहीं है, लेकिन एक दिन में एक गाड़ी आता है या दो गाड़ी आते हैं और गाड़ी हमेशा रुकते हैं, आ आप कहाँ से हैं, ये क्या है, दे, ले लो पानी पानी, और पानी देते हैं, खाना देते हैं।
जी। अच्छा अच्छा।
और लोग इस तरह बहुत मदद करते हैं। इसके मदद के बिना मैं अभी ना इधर नहीं हूँ, नहीं रहूँगा। <laughs>
तो फिर जब आपने इंडिया में एंट्री की तो सबसे पहला जो एक्सपीरियंस था कैसा था, अनुभव कैसा था?
हाँ। इंडिया में सबसे पहले बहुत बहुत खुश था, क्योंकि
एक्सपीरियंस इंडिया में सबसे पहले कौन सा स्टेट में एंट्री की थी?
पाकिस्तान से वाघा बॉर्डर अमृतसर तक आया इंडिया में।
अच्छा अच्छा, सबसे पहले आपने पंजाब में एंट्री की है, तो पंजाब में सबसे पहले आपको वहाँ पर स्वागत हुआ, कैसा हुआ वहाँ पर लोगों को जब पता चला कि आप Switzerland से पैदल चलते हुए इंडिया में आए हैं, तो सबसे पहले उन लोगों का कैसा था बिहेवियर, कैसा था आपके साथ?
जी, अमृतसर जी। जी। हम्म, बहुत बहुत अच्छे था। और वाघा बॉर्डर इतना सुंदर जगह है। ये बॉर्डर वाला ये दूसरी बॉर्डर जैसे नहीं, वाघा बॉर्डर बहुत साफ सुंदर जगह।
अच्छा,
ये उधर भी सेरेमनी करते हैं, वाघा बॉर्डर सेरेमनी। मेरा सेरेमनी था, मेरा आना वाले ये मेरा सेरेमनी था, मैंने पहुंच गया और लोग बहुत um, स्वागतम बहुत बहुत अच्छा जी। और
मतलब जैसे ही आप इंडिया में एंट्री किए आपका लोगों ने बहुत स्वागत किया।
जी, लोग स्वागत किया जी।
फिर पंजाब से आप कहाँ गए?
पंजाब में छः महीनों पंजाब में रहता था, चार महीनों अमृतसर में और दो महीनों अमृतसर में गोल्डन टेम्पल के पास।
अच्छा। जी।
मैं उधर बहुत खुश हूँ, खुश था, क्योंकि गुरु नानक और सिख सिख धर्म मुझे बहुत पसंद है, पहले से बच बचपन बहुत पसंद है।
अच्छा, मतलब सिख धर्म आपको बहुत पसंद है बचपन से ही।
जी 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 जी। तो मैंने एक um, सीख लिया किस तरह पगड़े बनाना और गुरु ग्रंथ साहिब पढ़ना और गोल्डन टेम्पल में बहुत गया, मैं गोल्डन टेम्पल के पास रहता था।
अच्छा अच्छा। अच्छा।
और इसके बाद होशियारपुर तलवारा में आ, पंजाब में होशियारपुर, ये बॉर्डर है पंजाब से हिमाचल तक। बॉर्डर बंद था क्योंकि लॉकडाउन था। मैंने उधर दो महीनों तीन महीनों इंतज़ार किया बॉर्डर में, एक गांव में, और जब बॉर्डर खुला था मैंने जल्दी हिमाचल गया पहाड़ों में, और उधर मकलोडगंज धर्मशाला में उधर रहना के लिए उधर गया।
अच्छा, इंडिया की वो कौन सी चीज़ है जिस जिसने आपको प्रेरित किया कि इंडिया में रहने के लिए?
भारत दोबारा से पूछ सकते हैं?
इंडिया इंडिया की वो कौन सी इंस्पिरेशन इंडिया में रहने के लिए?
आ जी जी, इंडियन इंस्पिरेशन है आ, इंडिया से पुराना संस्कृति, योग, और सबसे पहले गौतम बुद्धा, ये मेरा मेरा इंस्पिरेशन था क्योंकि गौतम बुद्धा दुनिया से इतना ऊंचा योगी है और वे ध्यान के बारे में बहुत बहुत आ, सीखा था।
जी।
और आ, शिवा, योगा, पतंजलि, ध्यान ध्यान के बारे में भी बहुत बहुत ज़्यादा मदद करता है। और मैं दोनों, मुझे दोनों बहुत पसंद है। सर्वम धर्म मुझे पसंद है इंडिया में, लेकिन दो धर्म जो आ, मेरा ज़िंदगी बिल्कुल बदलते हैं, ये हिंद धर्म या बौद्ध धर्म, दो, दोनों ध्यान के बारे में बहुत आ, जानते हैं।
अच्छा अच्छा। अच्छा,
<laughs>
आपने शुरू में एजुकेशन ली होगी, तो एजुकेशन कहाँ तक आपने एजुकेशन ली?
Switzerland में हाई स्कूल तक गया।
जी।
हाई स्कूल के बाद मैंने सोचा यूनिवर्सिटी जाऊंगा, लेकिन यूनिवर्सिटी के पहले मैंने चाइना में गया और चाइनीज़ कुंग फू, चाइनीज़ योगा सीखना के लिए।
फैमिली में कौन कौन है आपके?
हाँ, माता पिता है और दो भाई हैं और वे Switzerland में रहते हैं और हमारे पास एक योगा सेंटर है Switzerland में।
जी। अच्छा।
और योगा सेंटर अभी दो भाई और मैं उधर काम करते हैं, लेकिन और मैं उधर नहीं हूँ, मैं इंडिया में हूँ।
जी। आपको हिंदी बहुत अच्छी तरह से आती है।
हाँ जी जी।
अच्छा, हिंदी आपने सीखी इंडिया में तो कहाँ से सीखी थी? सबसे पहले कौन से स्टेट से आपने हिंदी सीखी?
आ, हिंदी सीखना शुरू किया कज़ाकिस्तान में चार साल पहले, आ, क्योंकि मेरा एक किताब था, ऑडियो करिकुलम से शुरू किया और आ, इंडिया के बिल्कुल पहले मैंने आ, सीखना शुरू किया क्योंकि भाषा ज़रूर है और मुझे हिंदी और सुधारना है।
अच्छा।
मैं भाषा बहुत पसंद, कोई भाषा सीखना बहुत ज़रूर है क्योंकि इस तरह के कांटेक्ट रहेगा
जी जी।
माँ और देश लोग इस तरह अलग अलग ज़िंदगी है जो मैं हिंदी बोलता हूँ।
भारत और Switzerland में क्या डिफरेंस क्या है?
Um, सबसे डिफरेंस है जो Switzerland में सब कुछ है, uh, सब पैसा है, सब फैसिलिटीज़ है, uh, शहर हॉस्पिटल सब कुछ कर सकते हैं, uh, लेकिन uh, इंडिया में पैसा इतना ज़्यादा नहीं है और गरीब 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 लोग और हैं इस तरह। लेकिन इंडिया में कोई कुछ अमीर अंदर से है, बिल्कुल अमीर है और ये आ, ये धर्म धर्म है। इंडिया में धर्म बिल्कुल ज़िंदा है और Switzerland में हमारे इकोनॉमी अच्छा है, सब मटेरियल अच्छा है, लेकिन हमारे धर्म सब धर्म लगभग मर मर गया। हिंद धर्म, बौद्ध धर्म, ईसाई भी, हमारे ईसाई धर्म धर्म था, लेकिन अभी भी ईसाई धर्म थोड़ी मर मर गया। Switzerland में धर्म बहुत कम है और पूरी यूरोप जैसे।
आप ईसाई धर्म से हैं?
आ, नहीं, मैं सब धर्म से हूँ।
अच्छा अच्छा,
हम्म, और मेरा परिवार, माता पिता, इसके पास भी धर्म, इसका दिमाग खुला है। और यूरोप में एक ही, ज़्यादातर लोग एक ही धर्म नहीं है। ज़्यादातर लोग हम, ये हमारे शौक है, हम एक धर्म कर सकते हैं या कोई धर्म नहीं कर सकते हैं।
अच्छा,
तो मेरी माँ हिंद हिंद धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में आ, मानती है।
को मानती है,
जी जी। और लेकिन कुल मिलाकर एक धर्म इस तरह नहीं है।
आपने भारत में रहने के सोचा है, अब आप भारत में ही रहेंगे या वापस Switzerland जाएंगे?
हम्म हम्म मैं का कुछ साल भारत में रहना चाहता हूँ।
कुछ साल, लाइफ टाइम के लिए अब नहीं।
जी जी, जी, आगे आगे भगवान जाने, लेकिन इधर रहना जाऊंगा और बाद में एक दिन वापस Switzerland जाऊंगा, लेकिन वापस के पहले कुछ सीखना है।
पहले की लाइफ और अब की लाइफ में क्या डिफरेंट है?
हम्म, पहले के लाइफ में Switzerland में मैं वेब डिज़ाइनर था और जब ये सफ़र शुरू किया मैं वेब डिज़ाइन और और किया रास्ता पे।
अच्छा
लेकिन क्या अलग है मेरा पहले से ज़िंदगी और अभी ज़िंदगी?
जी,
सबसे अलग है पहले से कंफर्ट, सब सुविधाएं था, बिल्कुल कंफर्टेबल लाइफ था, सब कुछ, गर्म पानी, अच्छा घर था, सर्दियों में गर्मी है, गर्मियों में सर्दी है, खाना बहुत अच्छा है, सब सब कुछ साफ है, इतना आसान ज़िंदगी। और नहीं नहीं, क्योंकि
मिस करते हैं उसको? मतलब आज की जो लाइफ है उसमें आप खुश हैं?
जी जी, आज की लाइफ कोई सुविधा नहीं है, कोई रनिंग वाटर भी नहीं है, बहुत काम है। जब बीमार हूँ हॉस्पिटल भी नहीं जा सकता हूँ क्योंकि पैसा भी नहीं है, पैसा भिक्षा से आते हैं। और अभी से ज़िंदगी बिल्कुल अलग है, बिल्कुल कच्चा है। आ, लेकिन कच्चा ज़िंदगी में भी काफ़ी मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि कच्चा ज़िंदगी में परेशान भी काम है क्योंकि पैसा के बारे में हमेशा नहीं सोच सोचते हैं और ध्यान के बारे में सोचते हैं और पूरी हर दिन पूरी दिन ये ध्यान के मतलब है, ध्यान के लिए।
जी।
और जब पैसा के बारे में सोचते हैं हर दिन पूरी दिन पैसा के के लिए है और ध्यान फेंक फेंकते हैं, ध्यान नहीं रहेगा।
आपका डेली रूटीन क्या है?
um, अभी जी आ, हर दिन बिल्कुल अलग है इस तरह की ज़िंदगी।
मॉर्निंग से लेके इवनिंग तक।
और जब हर दिन इतना अलग है ज़िंदगी बहुत मज़ेदार है क्योंकि हमेशा नया चीज़ ही है, नया एक रूटीन नहीं है। लेकिन मेरा um, आ, लेकिन कुछ है जो हर हर सुबह मैं करता हूँ, हर आ, शाम को। और सुबह उठ जाना के बाद में पहली बात ये ध्यान करना, लगभग एक घंटे ध्यान करना।
लगभग एक घंटा आप ध्यान लगाते हैं।
हम्म हम्म
आपके बारे में सुना है कि आप योग बहुत अच्छा करते हैं, तो योग में कुछ करके दिखाएंगे?
हम्म हम्म हम्म, देखेंगे कुछ का आ, कुछ योगा आसना बनाना।
हाँ, योगा आसना।
हाँ मैं कर सकता हूँ।
तो अभी करेंगे थोड़ी देर में।
हम्म ठीक है ठीक है।
तो उससे पहले जैसे कि हरिद्वार में आकर आपको कैसा लग रहा है इस समय?
आ, बहुत
जैसे कि हरिद्वार कुंभ मेला चल रहा है तो
जी हरिद्वार में बहुत शांत लोग हैं, बहुत बाबा जी हाँ, बहुत शांत लोग।
अच्छा।
और मैं बहुत सीख रहा हूँ, सब बाबा अलग है और बहुत अखाड़ा भी हैं और इतना ज़्यादा स्कूल स्कूल ऑफ थॉट, इतना ज़्यादा दिमाग है और मुझे मुझे बहुत पसंद है, मैं बहुत सीख रहा हूँ।
अच्छा। जी। कुंभ मेले के बारे में आपको पहले जानकारी थी?
जानकारी मतलब क्यों मैंने आया था, क्यों किस तरह कुंभ मेला नहीं
जी। नहीं, इससे पहले आपने कुंभ मेले के बारे में आपने सुना था?
जी, क्योंकि मेरी माँ कहती हैं कुंभ मेले सुना था और भी मेरी माँ कहती हैं हम उधर मिलेंगे अभी अभी इधर।
जी।
और एक साल पहले से वे हम कहते हैं हम अगली कुंभ मेला दोनों जाएंगे, माँ पैदल वे जहाज़ में और दोनों मिलेंगे इधर।
अच्छा।
और मैंने आया था अभी, लेकिन वे नहीं आ सकते हैं क्योंकि लॉकडाउन ख़त्म नहीं है और वीज़ा नहीं देते हैं, तो वे इधर नहीं है। लेकिन ये मेरी माँ के पहले से मेरी माँ के सुझाव कुंभ मेला जाना है। <laughs>
अच्छा अच्छा, आपकी मैरिज हो चुकी है?
आ, नहीं नहीं।
तो आप शादी करेंगे आप मैरिज?
आ, आगे भगवान जाने, लेकिन मेरा अभी से ज़िंदगी बिल्कुल शादी नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मैं शादी करना एक सच घर चाहिए, एक सच जगह चाहिए और मेरा एक घर नहीं है। मैं हमेशा सफ़र करता हूँ, तीर्थ तीर्थ यात्रा घूमने घूमने और कोई स्टेबिलिटी, कुछ स्टेबल बिल्कुल नहीं है मेरा ज़िंदगी में। मुझे बहुत पसंद है, लेकिन जब बच्चे के लिए आ, कुछ आ, कुछ नियम या कुछ आ, आ, क्या कहते हैं, कुछ नियमित चाहिए, something something standard, something routinely मैं सोचता हूँ।
रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी। जी,
लेकिन जी रास्ता पे जब एक एक बच्चे रहेगा ये आ, पता नहीं थोड़ी मुश्किल रहेगा।
मुश्किल आएगा।
और संन्यास संन्यासी भी शादी कर सकते हैं, लेकिन बहुत संन्यासी इसका शौक है शादी नहीं करना क्योंकि इस तरह ज़िंदगी और क्या अच्छा रहेगा, पैसा के बारे में नहीं सोचना, कुछ कुछ नहीं, कुछ लोग people don't depend on you, अकेला और हमारे परिवार जब शादी नहीं करेंगे मेरा परिवार सब लोग रहेंगे, सब बच्चे ये मेरा बच्चे हैं और सब लोग मेरा परिवार हैं और ये भी मैं खुश हूँ।
आपकी लाइफ का एम क्या है, उद्देश्य क्या है?
मेरा एम है शांत, शांति, ये मेरा एम है। अंदर से शांति, जब अंदर शांति है बाहर शांति भी रहेगा और ये मेरा एक ही एम है, दूसरी नहीं है।
तो जैसा कि आप संस्कृत बहुत अच्छा बोलते हैं, तो तो आप एक बार ज़रूर या कोई श्लोक या कुछ ज़रूर सुनाएं ताकि दर्शकों को ये जो आपका एक तरह से गुण है इसको ज़रूर पता होना चाहिए, तो आप बता सकते हैं।
हम्म, थोड़ी थोड़ी। हम्म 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 ये श्लोक आ, सब लोग खुश खुश होना चाहिए।
जी।
सर्वे भवन्तु सुखिनो सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। सर्वे भवन्तु सुखिनो सर्वे सन्तु।
एक आप राम का भजन करते हैं, राधे ओम, कौन सा था भजन?
Hare Rama Hare Rama Rama Hare Hare. Sita Ram Jai Jai Ram, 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 Sita Ram.
तो दोस्तों अभी आप बेन बाबा के बारे में सुन रहे थे और अब आपको योग आसन करके दिखाएंगे बेन बाबा जी।
Om.
तो योग आसन करके आप जो अच्छा हो आप करके दिखा सकते हैं।
Mm. Mm.